तो आज की वीडियो में आपको सिखाने हैं अलों डार्क ब्लू एंड ब्राउन इफेक्ट फोटो एडिटिंग जो कि आप इस स्क्रीन पर देख सकते हों काफी अच्छी फोटो एडिटिंग है यार इस फोटो एडिटिंग को अम लोग टूलीच की हेल पर सिख किये हैं अग सुगा इहां से टूलीच उपन हो गया तो जैसा की टूलीच आपको प्लेस्टोर में मिल जागे आप जाके वही से सर्च करकी इसे डाउनलोड कर लिजिए डाउनलोड करने के बाद आप ओपन करना है ओपन करने के बाद आप को इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा तो तो सबसे पहले क्या करना अब है फिट कर दिन्ण है इसे पहले को metabol persek कर दो है तो से यहां से पहले जो इने को प् einzelक कर देंगे इस topics करने confirm को इसकीन को रूटेट कर रहा हूं ताकि आपको अच्छी तरह से समाज जाए ठीक है तो यहां से हम टूर्निंग पर क्लिक कर देंगे उसके आधिया से आपको SLR को आप्शन है ठीक है यह जो रहा है SLR को आप्शन इसमें क्लिक कर देना है उसके आधिया से आपको हो एसके आप क्लिक करने के बाद यहां से हुई साचूरिशन और बैटनेज दिया है तो यहां से आपको setting के बगल में marks का option है इसमें क्लिक कर देना है एड़ आपको eraser का option मिल जाएगा फिर आपको कुछ इस तरह से erase कर देना है जहां पर भी effect है उसे आप इस तरह से erase कर सकते हो करने बाद दोस्तों आपको write कर देना है अब write करने बाद हम क्या करते हैं बेग्राउंड का color change करना है ठीक है तो बेग्राउंड color change कैसे करें तो उसके लिए आपको same आपको toning का option मतलब toning tool पर क्लिक कर देना है और यहां से आपको selective color का option मिल जाएगा जो कि मैं आपको red color का channel लगा कर दिखा दे रहा हूं ताकि आपको अच्छी तरह से समा जाए तो इसमें click करने के बाद हमें सबसे पहले क्या करते हैं तो यहां से आपको red, yellow, blue अगर आप बहुत सारा color दिखाई देगा तो हम सबसे पहले green color को select करेंगे उसके आद यहां से आपको स्यान जो उपर में स्यान का option है इसको कुछ इस तरह से minus 100 कर देना है एंड यहां सापको black को रख लेना है प्लस 50 बस उसके आद दूस्त आपको yellow color पर click कर देना है तो इसका विश्यान को रख लेना है 25 पर रख देते हैं एंड ब्लैक सो कुछ इस तरह से बढ़ा देते हैं उसके आद इसे राइट कर देते हैं राइट करने बाद दोस्तों हम फिर से आपको टोनिंग पर click कर देना है आपको जैसे की बता ही चुका हो कि हम माक्स पर click करेंगे एंड यहां से कुछ इस तरह से रिमोट पर सकते हैं उसके आद राइट कर देना है अब दोस्तों यहां से हमें फिर सूप ग्लो करना है ठीक है तो फिर सूप कैसे ग्लो करें तो उसके लिए आपको कुछ इस तरह स आपसन मिल जाएगा इसमें क्लिक कर देना है उसके आद यहां से आपको फेश टून का आपसन है फर्श नंबर पर इसमें क्लिक कर देना है फिर यहां से जो मैनुवल ब्रस को सलेक्ट करने नहीं यह जो रहा उसके जहां पी भी आप ग्लो करना चाहते हो उसे कुछ सौरी का दोएं अब दौसको हैं से हम देख लीजी जो टीशट करना एक टिक तो इसके कले हैं तो उसके लिए तो फिर यहां को टोनिंग का तो आस त्ञार मिल जाएगा है NO2 आसा को सेम आपको छल ऑप्सन पर क्लिक कर देना है एन दोस्तों यहां सेटिंग्स पर आ जाएंगे फिर यहां से एलो कलर सेलेक्ट करेंगे उसके आद यह जो आपको फॉस्ट हुई है क्लिक रख देते हम कितना रखे 15 पर रख देते हैं अब यहां से क्या करते हैं माक्स पर क्लिक करते हैं जो इफेक्ट है उसे रिमूप करने के लिए फेसमें तो और कुछ इस तरह से रिमूप कर देखने एंड दोस्तो देख लीजिए जो टीशर्ट के कलर है वह भी कापि अच्छी तरह से दिख रही है अब इससे रेट कर देने राइट करने बाद यहां से दोस्त्त आपको क्या करना हुआ एक्स्पोजर को थोड़ा कम कर देना है उसकी आद राइट कर देना है, राइट करनेक बाद दोस्तों यहां से आपको उपर में यह जो शेप को ऑप्षान है इसमें क्लिक करके आपको इमेज को सेफ कर देना है, आई है अप दोस्तों आपको वीडियो पासेंना तो लाइक सास्क्राइब जरूर कीजिए, मिलते हैं ह इस्टे वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई